मैं ये कहना चारू हूँ सर आज सरकार के चिंता ऐसे है कि इन लोगों का खुर्षी बचाने का चिंता है ना रूपय गिरने का रोकने के लिए कोई चिंता नहीं है कोई एक्शन प्लान लिए जब 66 रूपीस में रूपी था ICU में चला गए आज के तारिक में अकारिंग टावर फैनान्स मिनिस्टर रिप्लाई 83 रूपीस 20 पैसा ICU से दो रास्ते है सर एक रास्ता ठीक होकर घर पर आना दूसरे रास्ता मर्चरु को जाना तो ये 83 रूपीस 20 पैसा अगर रूपय का वैल्यू था डालर के तो हम सिधा सिधा मर्चरु में चला जा रहा है इसलिए मैं ये पूछना चाहरा हूँ हमारे फैनान्स मिनिस्टर से अगर मर्च ICU से घर लाने के लिए कोई आक्शन प्लाईन है क्या उसके मेरा और नरेंद्र मोदी जी का एकी सवाल है काप गार पे लाएगा